ये देखिए, ये एग बॉईल हो चुका है और मैं आपको इसे छीलकर इसलिए दिखा रही हूँ कि आप देख लें कि ये एग कितना अच्छे से बॉईल हुआ है। ये देखिए, इसका शेल कितना आसानी से निकल रहा है और यही एक बॉइल्ड एग की पहचान होती है कि अगर उसका शेल अच्छे से निकल रहा है तो यानी ये परफेक्टली बॉईल हुआ है। मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ कि ये कितना अच्छे से बॉईल हुआ है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि इसका एग योक भी कितना अच्छे से पका हुआ है। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब करिए Recipes with Riya को और मेरी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले मैंने एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा है। आप देख सकते हैं कि पानी अच्छा तेज़ गर्म हो गया है। तभी हम इसके अंदर एग डालेंगे। ये गलती आप बिल्कुल ना करें। पानी में एग डालने का सही तरीका यही है कि आप एक स्पून लें, उसके ऊपर एग रखें और धीरे से इस तरह से इसे पानी में छोड़ दें। अगर आप हाथों से ऊपर से ही एग छोड़ेंगे तो वो नीचे जाकर एकदम से फट जाएगा। पाँच मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर अंडों को बॉईल होने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और बॉईल करेंगे और फिर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। पाँच मिनट रेस्ट होने के बाद हमारे अंडे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक एक कर कर निकाल लेंगे और इन्हें ठंडे पानी में डालेंगे। अब मैं आपको एग को छीलने का तरीका बताती हूँ। तो पहले आप इसे ऊपर से और नीचे से दो बार टैप करें, वन टू वन टू, और बाकी साइडों से भी हल्का हल्का से इसे टैप करें इस तरह से, और हथेलियों की मदद से चार से पाँच बार इसे हल्का सा प्रेशर देते हुए घुमाएं। इसके बाद जहाँ से ज़्यादा क्रैक हुआ हो वहाँ से इसे छीलना शुरू करें। ये देखिए कितना अच्छे से हमारे एग का पूरा शेल निकल गया है। बिल्कुल परफेक्टली बॉईल हुआ है ये एग। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।